मध्य प्रदेश के खंडवा जिले के गुड़ीखेड़ा रेंज के जंगल में अवैध कटाई कर जमीन हथियाने वाले अतिक्रमणकारियों के खिलाफ वन विभाग ने बड़ी वैधानिक कार्रवाई के लिए तैयारी शुरू कर दी है। इसे लेकर आला अधिकारियों की उच्च स्तरीय बैठक हुई, जिसमें रणनीति बनाते हुए गुड़ीखेड़ा वन परिक्षेत्र को अतिक्रमण मुक्त करने पर वरिष्ठ अधिकारियों के मध्य विचार विमर्श हुआ। इंदौर संभागायुक्त ने वीसी के माध्यम से टास्क फोर्स से विभिन्न बिंदुओं पर चर्चा की। इस दौरान collector Anoop Kumar Singh, SP Manoj Kumar Rai, DFO Rakesh Kumar Damor सहित वन विभाग के आला अधिकारी मौजूद थे। आपको बता दें, खंडवा के वन विभाग ने अतिक्रमणकारियों की सूची तैयार कर भारतीय वन अधिनियम के तहत नोटिस दिए गए हैं। राज्य शासन ने खंडवा जिले के जंगलों को अतिक्रमण मुक्त करने के लिए 25 लाख रुपए की राशि वन विभाग को स्वीकृत की है। इस फंड को वन विभाग द्वारा अतिक्रमण हटाने के लिए सुरक्षा और अन्य व्यवस्थाओं पर खर्च किया जाएगा। अतिक्रमणकारियों ने अवैधानिक तरीके से गुड़ीखेड़ा के जंगल क्षेत्र में वनों को काटकर बड़े क्षेत्रफल की वनभूमि पर कब्जा कर रखा है। इतना ही नहीं, वन भूमि को खेत में तब्दील कर अतिक्रमणकारियों द्वारा उस पर जुताई कर खेती की जा रही है। इस संबंध में डीएफओ राकेश कुमार डामोर ने क्या कुछ कहा, वो भी आपको सुनवाएँगे। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकॉन का बटन दबा दें ताकि हर अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके। खबर को पूरा देखने के लिए वीडियो के अंत तक बने रहें।
हाँ देखिए जो गुड़ी रेंज में अतिक्रमण हुआ है वहीं पर जो अतिक्रमणकारियों को हमने धारा 280 के धारा 80 के नोटिस जारी किए हैं और उसमें उनका रिप्रेजेंटेशन ले रहे हैं और जो उन्होंने अपने जवाब दिए उसका परीक्षण करके आगे का जो भी है उसको मान्य अमान्य करके और उसके बाद में बेदखली की कार्रवाई हम लोग शुरू करेंगे। और जो आप बता रहे हैं कलेक्टर और एसपी साहब के साथ में जो हमारी यहाँ पर बैठक हुई है वो एक्चुअल में संभाग स्तरीय जो कमिश्नर साहब के द्वारा प्रत्येक माह जिला टास्क फोर्स संभाग स्तरीय जो टास्क फोर्स की जो बैठक होती है, उस बैठक को उन्होंने वीसी के द्वारा हम लोगों को कनेक्ट किया था और उस वीसी में और उस बैठक में भी जो अतिक्रमण को लेकर उसमें चर्चाएँ की गई है और आगे की रणनीति पर भी उसमें चर्चाएँ की गई है कि अगर ये दावे अमान्य किए जाते हैं इनके, उसके बाद में उसमें क्या कार्रवाई की जाएगी, उस बात पर चर्चा हुई है। तो हम जल्द ही उसमें हम आगे बड़ी कार्रवाई करेंगे।